नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्तों आप शबी को बता दे कि भगवान शिरी राम ने भेज़ा है एक गुपत शंदेश जेहां दोस्तों अगर इशे नहीं देखा तो जल्दिश देख लो कि दोस्तों कल शे आप शेभी के जुनकाल में जो बड़े बदलाव होने वाले है शेभी लोग कहेंगे कि कुछ तो बात है आप में तभी एशा चमतकार आप शेभी के जुनकाल में हो रहा है जहां दोस्तों हम आप शेभी को बता दें कि अब वक्त आ चुका है जबाब मिठाई मार्टने के लिए हो जाओ तयार कि दोस्तों कलशे आपशिबी के जुनकाल में बड़ा बड़ा धमाका होने वाला है एक शब्दों में कहें तो दोस्तों कलशे आपशिबी की पूरी जिन्दगी बदलने वाली है पूरी जिन्दगी में आपको जो चीज़ नहीं मिला था दोसों वो बड़ी कुछ गबरी याश्व में आपको मिलने वाले हैं भगवान श्रीराम जी के श्रीवाज शेक कल शेक गाउं शमाज में आपके नाम के कोहरा मचने वाले हैं जिहां दोस्तों आने वाले कल शे अर्टालिश घंटों का जो शमय होगा आप शेवी के लिए भगवान शिर्राम का दिया हुआ शब्शे वड़ा तोफा है यह शेवी में आपको जो बड़ी खुशकवरी मिलने वाली है शुनकर आप शेवी के होस उड़ जाएंगे जिहां दोस्तों ये शुमय आपको एक ह्साध दो दो बड़ी खुशकवरी मिलने वाली है जे दोस्तों पहला बड़ी खुशकवरी आओगी कि एक तरफ आपके शत्रों का विनाश होने वाले हैं और दूसरे तरफ खुशकवरी के लाब चे मोके आप शिवी की जुनकाल में आने वाली हैं जो भी जातक आज के वीडियो को द्यांशी देखिएगा उनका जिवन बिल्कुल ही अमर हो जाएगा यूग है वह खुशियों में खेलेगा धनशी माला माल शबी का जिवन हो जाएगा और जो भी मीश करेगा वे आने वाले जीवन भर परस्ताएगा जी आदोस्तो शर्व परत्म दोस्तों आप शिवी को बता दे कि जो भी भगवान श्रीराम जी के शच्चे पिर भागते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श्री लाइक जरूरी किजेगा पर दोस्तों कमेंड बॉक्श में शच्चे मन शिव सच्चे हिर्दे बावशी जय श्रीराम जरूर लिखेगा दोस्तों ताकि भगवान श्रीराम जी का शिव मश्रवाद आप शिवी को पराप्त हो आपके जुनकाल में खुशियां बरशी जिया दोस्तों वर दोस्तों चैनल पर भी नए हैं तो दोस्तों चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें वर दोस्तों कम हम आप शिवी को बता दी कि आने वाले 48 घंटों के अंदर आप शिवी के घरों की बहुती महत्पुन इस्तती बनने वाली है। जिन के कारण दोस्तों आने वाले 48 घंटों के अंदर अब आप शिवी के जिवनकाल में खुश्याही खुश्याह रहने वाली है। और दोसों जो भी आपके दुश्मन है जो भी आपके शत्रू है दोसों उनका विनाश आने वाले 48 घंटों के अंदर होना निस्सित है जी हैं दोसों इसलिए दोसों आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें और दोसों इन्हें अंत तक बिल्कुल ही ध्याश दोसों आज के इस वीडियो को आप ध्याश दिख लिजिएगा जी हैं दोसों दोसों हम आप शुब को बिता दें कि आने वाले 48 घंटों के अंदर करों के स्तिती में चंद्रमा के जो दश्म अस्थान है दोसों वे आपके लिए बहुती शुब दे रहे हैं जी है दोसों व अमल किरती योग का निर्मान होने वाले हैं यानि ये दोसों आप शुब के जुनकाल में शफल अमल किरती योग का निर्मान आने वाले 48 घंटों के अंदर होने वाले हैं पर दोसों इस गरह के निर्मान होने के कारण दोसों आप शुब के जुनकाल में शुबलताओं की ब एब आपके खुशियों की दिन आने वाले हैं जी आडोसों अब आप टुकर सो्य के श्रबाश कोुशաर्बी की जुनथा युद नपकाने नियुके लिई कर आप दोस दोस के लोग सो और में कई शालों शे मेहनत कर रहे हैं जियां दोसों और आपके शात रहने वाले बहुत शारेशे व्यक्ति हैं जो कि दोसों हमेशा अपने जुनकाल में पूरी कारही करते हैं लेकिन दोसों वो अपने जुनकाल में खुश रहते हैं लेकिन दोसों हम आप शिभी को बता दें कि वे आपके अपने बनकर आपको लूटते हैं, जो लोग आपको हमेशा नुक्सान पहुंचाने के बारे में सुझते हैं, दोसों अब उनका विनास निस्चित है, कि दोसों आप शिभी को बिदा दें कि अब आप शिभी के जुनकाल में जो ये अमल किरती नाम का शिभीयो कर नर् आप आने वाले 48 घंटों के अंदर बिल्कुल ही शबल हो जाएंगी जी हां दोसों पर आने वाले 48 घंटों के अंदर दोसों जो खुशकबरी आपको मिलने वाली है दोसों बिल्कुल ही आप शिबी के दुस्मन जल जल कर मर जाएंगी जिहां दोसों आने वाले 48 घंडों काईशो में आपके लिए भगवान शिराम का दिया हुआ वर्दान है तो दोसों एशे में आप इस वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और इन्हें अंद तक बिल्कुल ही ध्यांशी देखिएगा जिहां दोसों दोसों हम आप शिपी को अभी तक भी नहीं मिला है लेकिन दोसों हम आप शिपी को बता दे कि गरहों की चाल हमेशा बदलती है इश्वर का नजर हमेशा हम शिपी के जुनकाल में रहते हैं जिया दोसों जो भी वक्ति अच्छा कर्म करता है उन्हें अच्छा फल एक नाय दिन आवशी पराप्त हो आप शिपी का शुभाव इतना निर्मल है कि दोसों आपके शामने कोई बी अंजान भी वक्ति आ जाए और दोसों वो भी मुशिबत में हो तो दोसों आप हात बढ़ा देते हैं लेकिन दोसों हम आप शिपी को बता दी कि शबका सोच आपके जिशार नहीं है और दोसों इन्हीं के कारण भी गड्डे में भी गिर जाते हैं जिया दोसों आपके द्यालू परवर्ति आपको कई भार नुक्षान भी देता है लेकिन दोसों हम आप शिपी को बता दें कि ये द्यालू परवर्ति आप शिपी के लिए बहुत ये अच्छा कर्म है जिया दोसों आप शबी का शबी के पड़ती अच्छा वयवार करना दोस्वं भगवान शीराम जी के नजरों में आपको शब से उंचे रखते हैं जहां दोस्वं हम आप शबी को बता दें कि आप पिछले करिश में से अपने जीवन काल में मेहनत करते आ रहे हैं तिन रात आपने एक किये हैं लेकिन दोस्तों फिर भी आपको वम खुश गबरे नहीं मिली है जितना आपने मेहनत किये हैं। लेकिन दोस्तों हम आप शिबी को बिता दे कि आपके जुनकाल में अब वह शमे जा चुका है। जिहां दोसों पिछली शमें आपने मेहनत बहुत किये हैं लेकिन शबलता भी आपको कम मिली है इसके उपरांती आपके अपने भी लोग आपको प्रिशान किये हैं जिहां दोसुं, आपके बहुत शारेशी लोग हैं, जो कि आपके अपने बन कर आपको लुटने का प्रयाश करते रहते हैं, आप शिबी के राशे के जात्ते का शभाव देखकर शभी लोग आपका फैदा उठाना चाहते हैं, जिहां दोसुं, आप लोग बिल्कुली शरल किस्षी के साथ जादा चल नहीं करते हैं, मुँपर हमेशा साफ साब बोल देते हैं, किस्षी के परती दिल में आपको पाप रखना नहीं आता जियां दोसुं, लेकिन आपके ही शेखर में आपके ही शाथ रहने वाले आपके अपने लोग, आप शी हमेशा इस या कही और आपको नुक्षान पहुसाने की कारी भी करते हैं लेकिन दोस्तों शमय के शाथ आपने अपना मेहनत को कमने के हैं दोस्तों पिछले शमय में आपको कितनी भी मुश्य बदाय हो कितनी भी बड़ी शमस्याय आये हो लेकिन दोस्तों आपने जिसे तेश्य करके अपने कारि शाहस के साथ आगे आए हैं जिहां दोसों लेकिन दोसों हम आप शुपी को विदा दें कि अभी भी आपका वह शमय नहीं आया है जिन के लिए दोसों आपने इतना मेहनत किये हैं जिहां दोसों लेकिन दोसों हम आप शुपी को विदा दें कि अगले 48 गंटों के अंदर अब आप के जिवंकाल में जो करहों के थतीप बन रही है कुन्हे निशार आप शिवंकाल में आपको वह किस्यव कर मु pussy किछिन मेंके मेन कर रहे थे हm secretary में अज रहे हैं यहां डोर सूंगे अगर आपकेपाश twitter में पेशिय ऑड़ी आता है तो दोस्वों वह पेशा चला जाता है शमज मेंने आता है शामने कि बदा करें जब आप आप मेहनत लुपर सो पाथे कुछ भलताओं करते हैं तो दोस्वों आपके अपने ही लोग आपчто बहुत ज्यादा जलने किuera ३पjar दुश्मन बनकर शामने आते हैं तो Judah आपको बहुत दुख होता है जहता दूसां बहुत-बार आपके Hem काली इसपरकार की मुशी बताई है कि यू आप आपको रोना तेया गया है लेकिन दुशां फिर भी आपने अपने आश्यो को किसी के शामने नहीं दिखाये हैं पर दोस्तों आप मन ही मन रोते हैं आप अपने कश्टों को देखर आप खुदे को दरोते हैं और किशी को भी ये चीट मालूम नहीं होने देते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को बता दें कि आपका यही रवाया आपका यही शंगरशील जीवन आपक कि दुश्मनों का शबशी पहले शर्वनाश होगा जिहां दोसों प्रण्जों दोसों हम आप शिवी को बता दें कि अब शिय आपको अपने जुनकाल में कुछ गलतियों को भी भूल कर भी नहीं करनी है और कुछ बातों का ध्यान अपने जुनकाल में अवशी रखने होंगे जिहां दोसों जो कि आज के इस वीडियो में हम आपको विस्तारशी बताने वाले हैं तो दोसों पूरी वीडियो आप बिल्कुल ही ध्यान शिदिखिएगा जिहां दोसों दोसों सबसे पहले आप शिवी को बता दें कि आने वाली 48 गंडों के अंदर जो गणों के स्तिती बनने वाली है इनमें आपको बड़ी बड़ी खुशकबरी मिलने वाली है जिहां दोसों शबसे पहली और शबसे बड़ी खुशकबरी आपको वाईपार के ही शित्र में मिलेंगी जिहां दोस्तों धन से जुड़ी बहुती शमश्याएं आप शबी के जिवनकाल में पिछले कईश में से चल रहे हैं लेकिन दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अब आपका हुआ श स्थिती है गरहों का यहीं चाल है जो कि दोस्तों आप शबी के जिवनकाल में अब घटकर ही रहेगी जिहां दोस्तों इन घटनाओं को होने शे दुनिया की कोई भी ताकत अब रोक नहीं शक्ती जिहां दोस्तों इसलिए दोस्तों हम आप शबी को बता दे कि अपने जुन पुन कार आफशित के बंचाते हैं या पीर धोसों कोई बड़ा धनिलाव आपशिवी को प्राप्त हो जाता है तो धोस्वों एशे में इन श्वीक के जनकारी आपको किशी भी गयार व्यक्ति को नहीं देना है किसी भी शकित शम्मधियों को भी नहीं देना है दोस्तों एशा अगर आप करेंगे अपने जुनकाल में प्रशन हुए हैं, आप शिभी के दुखों को बगवान शिराम जी देख नहीं शकते, कि वो दोस्वों हम आप शिभी को बता दें, कि आपका कर्म और आपका इशा भाव है, इशी शरधा इश्वर के प्रती है, कि दोस्वों इश्वर भी आप शे मिलने के लिए बहुती प्रेदित हो जाती है जिहां दोसों। और आने वाले 48 घंडों के अंदर आप श्वेंग अपनी आकोंशे ही इश्वर बहुण श्रीराम जी का शक्ति को देख पाएंगे जिहां दोसों हम आकशिबी को विदा दे कि आने वाले 48 घंडों काश्मे बहुण भी पेशों की समस्याइं चल रही हो और फिर किशी परकार का जगड़े चल रहे हो किशी परकार की नौजों चल रहे हो दोस्तों वे शबी शमाप्त होने वाले हैं दिये दोस्तों बिल्कुल ही आप शबी के जुनकाल से अब शबी परकार की शमाप्त होने वाली है बचरती दोस्तों आप शबी को अपने जुनकाल में कुछ महत्पुन बातों का ध्यान रखना सबसे ज़्यादा जरूरी होगा जैसे कि दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि अब शबी आपको अपने जुनकाल में जो भी कारी करेंगे दोस्तों सो शमज कर ही कारी करेंगे दोस्तों शला को मानना आपके लिए हमेश्य नुक्शान दाए की राह है। खाशकर दोस्तों आप oney के उपर शब्से अदाब भरुशा के हैं और उनके शला को आप जब जब माने हैं। दोस्तों आपको नुक्शान ही उठाना पड़ा है। दोसों शबशे बहतर होगा कि आप अपने घर के बड़ी बुजर्वों का ही शला माने इससे दोसों अपने आने वाले जुनकाल में जो भी आपको शमयश्याय मिलेंगी उनसे आप मुक्ती भी पाएंगी और अशानिशी उनका शमधान भी ढूंड पाएंगी जिया दोसों औ एक परकारशी इशुवर का दिया हुआ हमारे लिए कोई खाजाना है जिया दोसों और ये खाजाने में हम जितना महनत करेंगे जितना उनका शही स्यूपयोग करेंगी दोसों वश्य में हमारे लिए उतना ही किमती शाविट होगा दोसों कई बार आप शिभी के जिवनकाल में इस परकार के उतार चड़ाओं आये हैं जहां पर आपको बड़ी शफलताई भी मिली होंगी और कहीं पर आपको बहुत ज़्यादा नुक्षान भी उठाना पड़ा होगा जियें दोस्तों और वश आयस में आप याद कर रहे होंगी कि वश में हमारे लिए बहुत ही किमत होते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शिवी को बढ़ा दें कि शमे महंगे शावित नहीं होते हैं दोस्तों महंगे तो आप शावित होते हैं जितना आप अच्छे कारी करते हैं जितना आप हमेशा कारियों में मलनगर कार करते हैं उतना ही शमे का शाथ गरहों का शाथ और इश इसलिए दोसों अब आपको शमी को बिल्कुल भी नश्ट नहीं करना है हमेशा जो भी कार करें दोसों शो शमज कर ही कार करें यह आपके लिए शबसे बहतर शाविद होगा जिया दोसों इश्कु प्रांती हम आप शिबी को बिदा दें कि आने वाले 48 घंडों के अंदर दोस लेकिन दोसों इश्य कारियों में आप बिल्कुल ही ना घबराए जिया दोसों जो भी कार कर रहे हैं उनमें बश आपको इश्वर का नाम लेकर आगे बढ़ना है दोसों हमेशा आपको अपने कारियों में शबलता मिलेगी जिया दोसों उन कारियों को करने के लिए रिश्षानियां श्माप्त होने वालिए जिए दोसों इक्ष्व्क उप्रांदे दोस्तों हम आप शिवी के बता दें कि अगले 48 घंटों के अन्दर आप शिभी के जुनकाल से शत्रूं का विनाश होना निस्सी थह जिए दोसों यह जो गरहों के सति बनी है जिया दोसों यह जो ग्रहों का निर्मान हुआ है यह आप के लिए बहुत ही शुभा गिशाली शमय लेकर आने वाले हैं जिया दोसों शफल अमल के रती योग का निर्मान आप्शिविक के कुण्डली में होना दोस्तों कोई आम बात नहीं है दोस्तों एशे योगों का निर्मान बहुती कम लोगों के जुनकाल में होते हैं जयां दोस्तों जो लोग अपने करमशी बहुती उंचे होते हैं जो लोग हमेशा इश्वर के परती सच्चा बिश्वास रगते हैं जो लोग हमेशा शही कार करते हैं जो लोग हमेशा अपनी जुनकाल में कड़ी मेहनत जिनरात एक करके प्रिश्यम करते हैं दोस्तों उन्हीं के जुनकाल में इश्यूर उनके फल देने के लिए उनके कर्मों का फल देने के लिए इश्य महत्पुन यूगों का निद्मान करते हैं जियां दोस्तों इश्यूर दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि शत्रू का विनाज आप शिबी के जिवनकाल में केशी होगा दोस्तों शब से पहले आप शिबी को बता दें कि शबलता की बार आप शिबी के जुनकाल में आने वाली है और जो भी शत्रू आपको देखकर बहुत ज़्यादा हंसते थे जो भी शत्रू आपको देखकर बहुत ज़्यादा जलते थे पर दोस्तों यश में आपकी शफलताओं को देखकर वो जल जल कर ही मर जाएंगे जिहां दोसों उनके जुनकाल में इस परकार के इस्तती बनने वाली है कि दोसों वे लोग अपने आपको बिल्कुली शद्मे में पाएंगे जिहां दोसों और जो आपके उपर हंस्ते थे दोसों उनका यश में बहुती बुरा हाल होने वाले हैं जियन दोसों बस हम आपको यही बात कहना चाहेंगे कि आपको अब कुछ भी नहीं करना है उन लोगों को बिलकुल भी उनके बारे में नहीं बोलना है नहीं उनका शब्द अपने मुह पर लाना है बस दोसों आपको अपने जुनकाल में कारी करने हैं जो भी शबलता हैं आप बगवान श्री राम आपशिवी को दे रहे हैं। दोस्걸 उन्हें आपको बच लेना है और अपने जुनकाल में आगे बढ़ना है। दोस्वों यकीन मानिये आने वाले 48 घंडों का शमे आप शिभी के जुनकाल में खुश्यों की हर्याली होने वाली है। हजी हाँ दोसों, हम आप शिवी को बिदा दें कि दोसों अगले 48 गंटों के अंतर आप शिवी को अपने जुनकाल में कुछ महत्पुन उपाय को भी करना चाहिए, जिनसे दोसों आप शिवी का जो भी शमय है वो बिल्कुली शक्ति 40 शमय बन जाएगा और यह शमय जो भी आ आपके कारे हैं वे बिल्कुली शम्पन हो जाए जिया दोसों, तो दोसों हम आप शिवी को बिदा दें कि शब्से पहला उपाय आपको अपने जुनकाल में यह करना है, कि दोस्वी के जुनकाल में पेशा होता ही रहता है, कि पेशा आपकी जुनकाल में टिकता ही नहीं है जियां दोस्तों आपके राशी के बहुत शारे जात तक इस बात को लेकर परिशान है कि दोस्तों आप पेशा कमाते हैं इस बात नहीं है कि आप पेशा नहीं कमाते हैं दोस्तों आपने अपने जुनकाल में बहुत शारा पेशा कमाये हैं लेकिन दोस्वों आपका पेशा कमाया हुआ रूक नहीं पाता है जिया दोस्वों आप इतना मेहनत करते हैं इतना शंगर्च करते हैं और दोस्वों वापेशा आपके पास नहीं ठिकता है कोई ने कोई बिगन बदाओं में वापेशा खर्च होई ही जाता है तो दोस्वों धन आप शिवी के घर में रुख जाए तो दोस्वे आपको क्या करना है जिया दोस्वे शब से पहले आप शिवी को बता दें कि आपके आर्थिग तंगी को दूर करने के लिए ये शब से बड़ा और महत्पून पाए है जिया दोस्वे बहुत ज्यादा करजा हो गया है या फिर वाई पार आपकर नहीं चला हो तो दोस्वे आपको एक चमकीला लाल कपड़ा लेना है उशे बिचा कर उश पर लाल चंदन का टुकड़ा लाल गुलाब के फूल रोली तदा 48 पेशे रखें दोस्वे फिर उश कपड़े में शारे शमान को बांद कर पोटली नुमा या जाते हैं जु किसी ना शेखें उपचा कि घर में माता लक्षमी का वाश हो जियां दोस्तों इस उपाय को आपको बिल्कुल भी नहीं भोलना है इन्हें आपको करना ही करना है जियां दोस्तों इसको प्रांदी दोस्तों हम आप शिप को बता दें कि आपके जोनकाल में अब शत्रूं का विनास होना निस्जित है जियां दोस्तों और इसकी लिए आपक पांच बजे का शमय दोसों ब्रह्म मूरत का शमय होता है और या शमय 24 घंटों में यह सबसे ज़्यादा सकति शालीश में होता है जो भी वक्ति कोई भी कार करता है किसी भी चितर में कार करता है उनका मेहनत का फल दुगने तेजी से उन्हें प्राप्त होता है इसलिए दोसों बहुत शारेशी इस्टूटेंट होंगी जो कि शुबऄ के शमय पढ़ते हैं और शुबऄ के शमय इशुवर की देवे शुक्तियां उनके शाथ होती है जेंदोसों शुबऄ का शमय ब्रह्म मूरत का शमय होता है के लिए इसलिए दोस्तों आज के वीडियो का सिर्फ सक्याई है कि शत्रू का विनास होना निज्जित है जो भी शत्रू है जो भी दुश्मन है यह उनके जुनकाल में खुन की नदिया बहने वाली है वो लोग बहुत ही रोने वाले हैं तो दोस्तों इसमें आपको थोड़ा खुश नहीं देखना चाते हैं चाहे आप उनके लिए कितना भी अच्छा सोचें चाहे आप उनके बारे में कुछ भी ना सोचें लेकिन दोस्तों वह आपके बारे में हमेशा सोचते ही रहते हैं और दोस्तों कभी भी आपके बारे में अच्छा नहीं सोचते हैं जब भी स करते हैं तो दोस्तों इन से बचने के लिए शत्रू का विनाश करने के लिए अगले 48 घंटों के अंदर आप शिवी को बता दें कि जो भी शत्रू आप शिवी के जिवनकाल में हैं जो आपको खुश नहीं देखना चाहते हैं उन शबी के घर के आगेशे दोस्तों थोड़ा अच्छी मीड़ी आपको ले आकर हर्मान जी के मंदिर के शामले future दोस्तों और थोड़ा शाब आपको उनमें क्या करना है कि दोस्तों हमाबली हर्मान जी का जो शिंदूर है उन्हें लगाकर उन्हें बिलकूल ही एक लाल कपड़े में लपेट लें और दोस्वों आपको उन्हें उठा कर सबसे पहले आपको अपने घर की जो दक्चिन दिशा है दोस्वों वहां पर जाकर गार देना है दोस्वों इशा करने से जो भी शत्रू का नाश है वो दोस्वों निश्चित होगा और दोस्वों उनका शमी बिल्कुली दक्षिन दिशा की और जाएंगी, उनका शमय, उनका केरियर, उनका आने वाला भईश बिल्कुली आप शुबिकी जुनकाल से नश्ट हो जाएंगे, वे आपके बारे में कभी भी भूल कर भी नहीं शोचेंगे, जिया दोसो और ये उपाय आपको मात रगल 48 घंटों के ही अंदर करना है, क्योंकि शमय की जो इस्तिती है, उनके नुशारी उपाय है, जिया दोसो, तो ध्यान रखिएगा कि अगले 48 घंटों के अंदर अगर आप ये उपाय करती हैं, तो शमय किस्ति जैसी है, उनकी शादगरहों का भी शाद मिलेगा, और आपके ज शवी परकार के शत्रुआ का विनाश होना हननिसीत है, जिया दोसो, इश्क उप्रांजी दोसो, हम आप शवी को बता दें कि आपको अपने जुनकाल में कुछ और भी महत्पुन उपाय को करना चाहिए, जिन से दोसो, आने वाले 48 घंटों के अंदर जो गरहों की इस्तिती है, वो दोसो, और भी शक्ति शाली हो जाए और और भी आपको फल दे, जिया दोसो, गरहों की भी इस्तिती के लिए वेक्टी बहुत शारी उपाय करते हैं, ताकि उनके जुनकाल में गरहों का इस्तिती बहुत ही अच्छा हो जाए, इसलिए दोसो, आपको गरहों के इस्त आता लक्षमे के मंदिर जाकर कमल के फूल नारियन अर्बित करना है तता शपेद मिधाई का भी आपको भोग लगाना है दोस्तों यह शकर आप कर देंगे तो धन की जो भी शमयशे आपके जुनकाल में चल रही है दोस्तों उनसे आपको चुटकार मिलने में दूगनी तेज पेरों शमीटा दें और वाशी में आपको एक एक बार हनुमान चलिशा का पाट कर दिना है या फिर राम नाम का चाप आपको एक शो आठ पर करना है दोस्तों इशाग कर देते हैं तो दोस्तों यकीन मानिए आप शिभी का शत्त्रू बिल्कुल ही आप शिभी के जुनकाल से मिट जाएंगे उनका नामों निशान भी आप शिभी के जुनकाल में नहीं रह पाएगा दोस्तों हम आपको यह उपाई इसलिए बता रहे हैं कि दोस्तों अगले 48 घंटों का शमी खासकर आपके लाब के भी शमय है और शबसे दब महत्पुन आपके दुश्मनों के लि और भी महत्पुन उपाई बता रहे हैं कि दोस्तों आपके घर में जो भी कारे हैं दोस्तों उन्हें आप शही ढंक से रखें जिसी कि दोस्तों अगर आप घर में कोई भी बच्चे को रूला रहे हैं तो दोस्तों आपको इशान नहीं करना है बच्चे को बिलकुली शान् प्रेम भरा माहल अगले 48 घंटों में रखना है कि दोसुं आप शिवी को बता दें कि गरहों के इस्तिती जहां शाथ है जहां अमल किर्थी योग का निर्मान आप शिवी के जुनकाल में है तो दोसुं शाक्षात भगवान शिर्राम जी का शिम शिर्वाद आप शिवी के शा आपको 108 बार राम नामका जाप करना है और भगवान शिर्राम को अपने दुक की शारी जो पीडाए है फिन शिवी को आपको शुनाना है धुजो mü आप श भी को बता दें कि आपको भगवान श्रीराम श्वेंग आप शिवी के शाथ cover साथ रहेंगी और भगवान सृत शिर अगर उपाए हीं ज्याद खाश्यदों खाश गर अगले 48 घंठों में गर आपने इन उपाएं को कर लिया तो दूसवं आपके लिए शूने से जीव जन्तु का आपको ठेश पहुंचाना है किसी को भी अपसब्द भाषा का पर्योग नहीं करना है साथ साथ दोस्वों और भी महत्पुन बात आपको बताते हैं कि धन की देवी माता लक्षमी का वाश आप शिविक के घर में होगा पेशों की दंग्या आप शिपी के दूर होंगी और दोस्वों इनके लिए आपको कुछ महत्पुन बातों का ध्यान रखना होगा जेतों जोकी बहुत ही शरल है दोस्वों बहुत शारिशी लोग होते हैं जिनें अपने जुनकाल में बहुत देदा कष्ट होते हैं वे दोस्वों पूजा के लिए भी कुछ शमारगरी खरिद नहीं पाते हैं तो दोसों उन शबी शबी माताललक्षमी परशन होते हैं बश उनको अपनी उनकाल में कुछ महत्पून बातों का ध्यान रखना है जो की माताललक्षमी को सबस्री ज़्दा पर यह है जिया दोसों हम आप शबी को बता दें कि आप यह बात हिंदू धर्मषे ही यह बात पर चली थे कि शबी श्तरीयों में माताललक्षमी का वाज है जिहां दोसों और जो भी ज्यातक शबी श्रियों का शमान करेगा उनके जुनकाल में मातालक्षमी कभी भी रुश्ट नहीं रहेंगी जिया दोसों तो आपको अब क्या करना है कि आने वाले शुमे में कभी भी को इस तरी को परिशान नहीं करना है नहीं उनको दुख लेना है नहीं उनको अब शब्द बोलना है ज्यादोसों चायव इस तरी आपके घर की हो या फिर बाहर की हो ज्यादोसों बश आपको उन शबी का आदर करना है शमान करना है ज्यादोसो अगर आप उनका शमान आदर नहीं कर शकते हैं तो दोसों उन शे आपको बिल्कुल यह नादर तरीके शे पेश नहीं आने हैं जिये दोसों अच्छे शौबाव आपको रखना है यह दोसों माताल लक्षमी के सबसे बड़े प्रशन करने के उपाय हैं जिये हैं और इनशे भगवान श्री राम भी प्रशन होते हैं और कर्म की देता भगवान शननी बाव रखेंगे kald अगर आप शबी के प्रति अ देखने के लिए जी दोसों बश आपको अच्छे कर्म करते जाना है और जोनकाल में सब कुछ बगवान श्रीराम जी पर छोड़ देना है दोसों आपके जुनकाल में कोई भी प्रेशानी नहीं होगी इस बात का दावा है इस बात की गिरंटी है तो दोसों इन बातों का ध्य आप आने वाले 48 घंटों के अंदर रखेगा शमे बहुत ही अच्छे हैं दोसों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक के लिए आप शिवी का धर्निवाद आप शिवी का दिन शुब हो मंगल में